मुक्ता का तीन तल्ले का मकान, नीचे बैठक तो छत पर रसोई।
अरे मुक्ता गर्मा गर्म रोटी तो ला, बहुत स्वाद बनी है सब्ज़ी।
लाई माँ, बस दो मिनट। मुक्ता की दौड़ जो सुबह शुरू होती तो रात में जाकर रुकती। ऊपर नीचे करते करते पूरा शरीर थक जाता, लेकिन माँ, मैं आपके पैर में तेल लगाकर ही सोऊँगी, नहीं तो मुझे नींद नहीं आएगी।
अरे जीती रहे बेटा, लेकिन तू थक जाएगी, वैसे भी तुझे तीन तल्ला चढ़ना है अभी।
कैसी बात कर रही है माँ जी, मैं तो आज बहुत देर तक सोई थी, तो नींद कहाँ आएगी? सास को कब नींद लग जाती पता ही नहीं चलता। अगले रोज।
अरे मुक्ता, जरा सामने ठेले वाले से आलू तो ले आ, पाँच किलो पापड़ बना देती हूँ। होली आ रही है, मेहमान आएँगे तो क्या कहेंगे कि इन लोगों के घर तो कुछ बना ही नहीं।
<laughs> माँ, मैंने सब बना लिया है, आप चिंता मत करिए। होली वाले दिन दही बड़ा और पकौड़ों का इंतज़ाम भी कर लिया है मैंने। सास को लगता है जैसे उसे न जाने कितनी गुणी और अच्छी बहू मिल गई। एक दिन मुक्ता की बुआ सास उन लोगों के घर आती है। अरे भाभी, आपने तो हीरा बहू पाई है बिल्कुल। हर एक काम को ऐसे कर रही है जैसे कि रोबोट। <laughs> एक हमारी है, दो रोटी खिला दे तो गनीमत समझो।
अरे हम तो बेटे को देख के सोच रहे थे कि कलुआ सा है, पता नहीं कौन शादी करेगा, लेकिन देखो जय दूध सी फपकती बहू आई है।
हाँ भाभी, आप तो लक्की हो लक्की। तभी वहाँ मुक्ता आ जाती है। क्या बुआ, काहे की लकी? देखो ना कैसा शरीर फूला जा रहा है। अब तक तो एक बच्चा भी हो जाना चाहिए था।
अरे हो जाएगा बहू, क्यों चिंता कर रही है? कर्म कितने अच्छे हैं तेरे, तुझे तो जुड़वा बच्चे होंगे, एक बिटिया और एक बिटवा।
<laughs> होता भी ऐसा ही है। मुक्ता को दो बच्चे एक साथ होते हैं।
मुक्ता, जल्दी से ऑफ़िस के लिए खाना बना दो, मुझे देर हो रही है।
हाँ, लेकिन जरा ये छोटे वाले को तो पकड़ लो, तब तक मैं रोटी सेक देती हूँ। मुक्ता सारे घर का काम बड़े ही मगन होकर करती। क्या पति, क्या सास, क्या बच्चे, रिश्तेदार, सभी की जरूरतों का ख्याल वो बखूबी रखती। लेकिन भाई चाँद को भी ग्रहण लग जाता है। <laughs> वैसे ही मुक्ता को भी एक दिन लग जाती है किसी की नज़र। दूर के रिश्ते की चाची कहती है,
और बहन जी, आपकी बहू तो फुर्ती से काम करती है, बच्चा होने के बाद भी सारा दिन लगी रहती है। इसके हाथ का खाना भी इतना टेस्टी है, लगता है जैसे होटल का खा रहे हैं।
बस फिर क्या था, वो तो चली जाती है, लेकिन लग जाती है नज़र मुक्ता को शाम के वक्त।
मुक्ता, कहाँ है बहू?
हाँ माँ जी बोलिए, क्या हो गया? बच्चे को सुला रही हूँ।
अरे बेटा जरा चाय तो पिला दे।
हाँ हाँ ज़रूर बना लीजिए। मुझे कमरे में ही दे देना माँ जी, बहुत थकान लग रही है।
थकान? है भगवान, ये क्या बोल रही है? इसके मुँह से तो ये शब्द मैंने आज तक नहीं सुना।
अगली सुबह।
अरे मुक्ता, आज खाने का डब्बा इतना हल्का क्यों है?
वो इसलिए क्योंकि मैंने सिर्फ़ रोटी और दाल बनाई है।
अरे लेकिन मुक्ता, मैं तो नाश्ता, दिन का खाना, फिर शाम का स्नैक्स, फ्रूट, सलाद, ये सब लेकर जाता हूँ। कहाँ है ये सब?
अरे कैसी बात कर रहे हैं आप? इतना सारा खाना तो मैं चार दिन में नहीं खाती जितना आप एक दिन में बनाने की बात कर रहे हैं। ना जी ना, मुन्ने के साथ जितना हो पाएगा उतना ही करूँगी मैं। मुक्ता की बात सुनकर पति हैरान रह जाता है। तभी वहाँ बुआ सास आ जाती है। अरे मुक्ता, मेरे नाती का जन्मदिन है, भूल गई क्या आज? शाम को आना और मुक्ता थोड़ा जल्दी आ जाना, मेरी बहू का हाथ बटा देना। किचन में वो तेरी तरह स्मार्ट तो है नहीं कि फट फटाक से काम कर ले। अरे बुआ कैसी बात कर दी, फट फटाक से काम कैसे हो जाएगा? हम बहुएँ हैं, रजनीकांत नहीं। बुआ देखो, आप काम के लिए पास के लल्लू हलवाई की बीवी को बुला लो, वो मदद कर देंगी। मैं तो नहीं आ पाऊँगी। बुआ सास को समझ में नहीं आता कि ये वो मुक्ता है जो पचास लोगों का खाना बनाकर भी चेहरे की चमक खोने नहीं देती थी। वही मुक्ता भी अपने कमरे में जाकर बिस्तर पर बैठ जाती है कि सास की आवाज़ आती है।
मुक्ता, क्या हो गया बेटा? आज दोपहर के खाने की तैयारी नहीं करनी क्या?
अरे माँ जी, अब नहीं होता मुझसे तीन तल्ले में ऊपर नीचे करना। आप लोग रसोई को ऊपर ही ले आओ। अरे पैरों में इतना दर्द होता है कि बता नहीं सकती।
अरे लेकिन तू तो बोलती थी कि इससे तू फिट रहती है।
अरे काहे के फिट माँ जी, हालत खराब हो रखी है। कौन ऐसा मकान बनवाता है कि जहाँ सोने का कमरा अमेरिका में है तो खाने का लंदन में। अरे रसोई बनानी है तो जाओ अफ्रीका। ना जी ना, मुझसे नहीं होगा इस घर का काम। मुक्ता की बदली हरकत किसी को समझ में नहीं आ रही थी। अरे ये मुक्ता को क्या हो गया है? मुझे तो लगता है इसकी माँ ने पट्टी पढ़ाई होगी।
और ना जी ना, मुक्ता की माँ यानी मेरी समधन तो देवी है देवी, वो तो अपनी बेटी को ऐसे संस्कार दे ही नहीं सकती। मुझे माँ जरा कुछ और ही लग रहा है।
तभी वहाँ मुक्ता हाथ में प्लेट और सब्ज़ी लेकर आ जाती है। माजरा? किस बात का माजरा? खैर माँ जी जरा ये सब्ज़ी तो काट दीजिए। और हाँ, इसके बाद मैं आटा यहीं दे जाऊँगी, गूंद देना।
हाँ हाँ तू एक काम कर बेटा, गैस चूल्हा भी यहीं दे दे, बना भी दूँगी।
अच्छा ठीक है, शाम को उसका भी इंतज़ाम कर देती हूँ। ये बोलकर मुक्ता वहाँ से चली जाती है। हे भगवान, ये तो वो मुक्ता है ही नहीं। अरे एक बार तो मुझे याद है, मेरे जूते भी इसने मुझे अपने हाथ से पहनाए थे। तभी सास के दिमाग की बत्ती जल जाती है।
हाँ कल वो कालिया की औरत आई थी ना, खूब तारीफ़ कर गई। उसके बाद से ही मुक्ता ऐसी हो गई है।
फिर तो पक्का मान लो कि तुम्हारी बहू को नज़र लग गई है। एक काम करो, ये लो राई का दाना, दूर से बहू के ऊपर राम का नाम लेकर फेंक कर आ जाओ। जो नज़र लगी होगी यूँ भाग जाएगी। फिर क्या, होता भी ऐसा ही है। सास जैसे ही बहू पर राई फेंक कर वापस आती है, थोड़ी ही देर में मुक्ता भी आ जाती है। अरे माँ जी, आप ये सब्ज़ी लेकर क्यों बैठी है? ना ना, लाइए मुझे दीजिए। और चाची, अब तक आपके हाथ में चाय का प्याला नहीं आया। रुकिए, मैं अभी लेकर आई।